आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि SBI securities app में आप अलर्ट कैसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको ऊपर की ओर बाईं तरफ तीन लाइनें दिखाई दे रही होंगी, आपको उसमें क्लिक करना है। फिर आपको पेज को नीचे को स्लाइड करना है और आपको यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा होगा मैनेज Alerts वाला एक विकल्प, तो आपको उसमें क्लिक करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम यहाँ पे Alerts वाले पेज पे आ चुके हैं और यहाँ पे मैंने तीन Alerts यहाँ पे पहले से लगा रखे हैं जो कि एक्टिव हैं। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ कि आपको यहाँ पे अलर्ट कैसे रिसीव होंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने nifty50 का इंडेक्स का यहाँ पे अलर्ट लगा रखा है और हरे में यहाँ पे दिखाई दे रहा है alert me if value moves below पंद्रह हज़ार पाँच सौ सड़सठ, मतलब जो मेरा स्पॉट प्राइस अभी लाइव मार्केट में चल रहा होगा और जब वो स्पॉट प्राइस पंद्रह हज़ार पाँच सौ सड़सठ के टारगेट को तोड़ता है, है नीचे की ओर आके, तब हमें यहाँ पे एक, एक अलर्ट यहाँ पे हमें रिसीव होगा। और इसी तरह एनटीपीसी में रिसीव होगा जब मार्केट 140 का यहाँ पे टारगेट तोड़ेगा एनटीपीसी में, और यहाँ पे आईओसी में जब मार्केट यहाँ पे आईओसी का स्पॉट प्राइस 110 का यहाँ पे टारगेट तोड़ेगा ऊपर की ओर। और तो चलिए अब मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि अलर्ट कैसे सेट करते हैं। तो यहाँ पे आपको नीचे की ओर दिखाई दे रहा होगा सेट न्यू अलर्ट वाला एक टैब, तो आपको उसमें क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे आपको सर्च टैब में यहाँ पे कोई भी स्टॉक सर्च करना हो, चलिए हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें नीचे यहाँ पे सर्च हो, होने के बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो हम इसमें क्लिक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ Setalarts वाले हम पेज पे आ चुके हैं। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, यहाँ पे जो ऊपर दिखाई दे रहा है चार सौ पचपन पॉइंट जीरो पाँच, ये हमारा स्पॉट, स्पॉट प्राइस है जो लाइव मार्केट में ट्रेड हो रहा है। तो यहाँ पे आपको चार यहाँ विकल्प दिखाई दे रहे होंगे, L T P, days change, high low और वॉल्यूम। तो हम चार तरीके से यहाँ पे अपने यहाँ पे अलर्ट को सेट कर सकते हैं। तो चलिए हम एल टी पी वाले में क्लिक करेंगे, जिसे हम कहते हैं लास्ट ट्रेडेड प्राइस। तो यहाँ पे आप जैसे आपने यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने पॉपअप विंडो खुल के आएगी। आपके सामने यहाँ पे L T P spot, spot price चल रहा है और यहाँ पे दिखाई दे रहा है एल टी पी के नी-, नीचे दो विकल्प दिखाई दे रहे हैं, मूव्स एबव और मूव्स बिलो। तो मूव्स बिलो के नीचे आपको यहाँ पे प्राइस डालना है। अगर स्पॉट प्राइस चार सौ पचपन चल रहा है, चार सौ चौवन के नीचे अगर जाता है तो यहाँ हमें यहाँ पे एक अलर्ट रिसीव होगा। और इसी तरह एबव में आप करेंगे, एबव में क्लिक करने के लिए अगर हम यहाँ पे सेट कर देंगे चार सौ चौवन की जगह चार सौ छप्पन, तो जब मार्केट जब SBI का स्पॉट प्राइस जब चार सौ छप्पन को तोड़ेगा तब हमें यहाँ पे अलर्ट रिसीव होगा। चलिए हम सेव वाले बटन में क्लिक कर देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो अलर्ट है यहाँ पे क्रिएट हो चुका है सफलतापूर्वक। हम यहाँ पे ओके वाले बटन में क्लिक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे SBI का हमारा यहाँ पे अलर्ट यहाँ पे सेट हो चुका है। जब यहाँ पे SBI का स्पॉट प्राइस यहाँ पे चार सौ छप्पन का यहाँ पे टारगेट ऊपर की ओर तोड़ेगा तब हमें यहाँ पे, यहाँ पे हमें अलर्ट रिसीव होगा। तो इसी तरह हम यहाँ पे दूसरा अलर्ट भी यहाँ पे इसी तरह लगा सकते हैं जाके, हम इसी का उदाहरण ले लेते हैं दूसरा। चलिए आप यहाँ पे देख सकते हैं डेज चेंज, तो हम इसमें क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे वैल्यू वाला यहाँ पे दो विकल्प दिखाई दे रहा होगा और परसेंटेज वाला विकल्प दिखाई दे रहा होगा। तो आपको यहाँ पे स्पॉट प्राइस दिखाई दे रहा होगा लाइव मार्केट में चलता हुआ, और नीचे आपको हरे कलर में दिखाई दे रहा होगा तीन पॉइंट पैंसठ। तो यहाँ पे जो वैल्यू को दर्शा रहा है। तो यहाँ पे देखिए पहले से यहाँ पे ऑटो फिल है। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे वैल्यू को अगर हम यहाँ पे लिख देते हैं चार अगर इसको चार वाले लेवल को तोड़ता है तो हमें यहाँ पे अलर्ट रिसीव होगा और डिक्रीज वाले में हम क्लिक करेंगे। अगर ये तीन पॉइंट पचास अगर हम लिख लेते हैं तो और इसको हम सेव कर देते हैं, जब इसको तोड़ेगा नीचे आके तो हमें यहाँ पे अलर्ट रिसीव होगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे अलर्ट क्रिएट हो जाएगा, ओके वाले बटन क्लिक करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं जब तीन पॉइंट पचास की वैल्यू यहाँ पे नीचे की ओर तोड़ेगा तो हमें अलर्ट रिसीव होगा। तो हम दूसरा एक फिर से उदाहरण ले लेते हैं यहाँ पे परसेंटेज वाला। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप परसेंटेज वाले में देखेंगे पॉइंट ज़ीरो एट टू, यहाँ पे उसी तरह आप डालेंगे। अगर पॉइंट एट टू चल रहा है यहाँ पे तो पॉइंट नाइन नाइन पे क्लिक करेंगे और मो यहाँ पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे सेव वाले बटन में। और इसी तरह आप डिक्रीज़ में क्लिक करके अगर यहाँ पे आपको लग रहा है कि पॉइंट फाइव ज़ीरो के नीचे जाएगा तो आप यहाँ पे सेव वाले बटन में क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आपका अलर्ट यहाँ पे सेट हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे अलर्ट सेट हो चुके हैं। अब दूसरा हम यहाँ पे एक ले लेते हैं, तीसरा वाला एग्जांपल हाई और लो का। तो जैसे कि आपको यहाँ पे लास्ट एल टी पी हिट्स में दिखाई दे रहा है कि बावन हफ्ते का हाई, बावन हफ्ते का लो, डेज न्यू हाई और डेज न्यू लो। तो आप इसमें कोई भी यहाँ विकल्प चुन लेंगे। जब जैसे आपने फिफ्टी टू वीक लो चुन लिया और सेव कर दिया यहाँ पे, तो जैसे कि आप थोड़ा यहाँ पे से प्रतीक्षा करना पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा अलर्ट सेट हो चुका है, हम ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे कि देख सकते हैं आप, जब ये बावन हफ्ते के यहाँ पे लो तोड़ेगा तब हमें यहाँ पे अलर्ट यहाँ पे रिसीव होगा। तो आप इसी तरह यहाँ पे दूसरा यहाँ पे लास्ट वाला विकल्प हमारे सामने बचता है जो है वॉल्यूम वाला। और यहाँ पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्वांटिटी। तो यहाँ पे क्वांटिटी यहाँ पे लाइव मार्केट में जितनी ट्रेड हो रही है, यहाँ पे जो पहले से ऑटो फिल आ रही है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है उनचास लाख पैंसठ हज़ार सात सौ सत्तावन। तो मान लीजिए हमने यहाँ पे पचास लाख कर दिया और हमने इसको सेव कर देंगे। जब ये पचास लाख का यहाँ पे टारगेट तोड़ेगा तो अलर्ट रिसीव होगा। तो चलिए यहाँ पे हमने इतना समझ लिया। अब हम यहाँ पे समझेंगे कि अगर अगर हमें अलर्ट को बदलना है तो अगर हम क्या करेंगे, अगर हमें अलर्ट को बदलना है तो आपको आपको दिखाई दे रहा होगा पेंसिल वाला एक यहाँ पे आइकन, तो आपको उसमें क्लिक करना है। तो हमें अगर लगता है कि कि जो क्वांटिटी हमें मान लीजिए यहाँ चेंज करनी है, अगर इसको पचपन लाख करना है तो हम यहाँ पे कर देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसको सेट कर दिया है, यहाँ पे हम सेव कर देंगे इसको। तो जैसे जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारी क्वांटिटी यहाँ पे अलर्ट था, यहाँ मॉडिफाई हो चुका है, लिखा है अलर्ट मॉडिफाइड सक्सेसफुली। तो जब ये पचपन लाख के यहाँ पे टारगेट को तोड़ेगा तो हमें यहाँ पे अलर्ट रिसीव होगा। आप इसी तरह इसको यहाँ पे डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आके दिखा है are you sure you want to delete this alert, तो आप इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये सक्सेसफुली यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। और आपको जैसे ही आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे अलर्ट आपको जो भी रिसीव होगा आपको यहाँ पे ट्रिगर अलर्ट वाले यहाँ पे विकल्प में दिखाई देगा। तो जैसे कि यहाँ अभी थोड़ी देर पहले मुझे एक विकल्प यहाँ पे अलर्ट यहाँ पे रिसीव हुआ है। तो इसी इस इसी तरह आप यहाँ पे S B I securities app में जाकर आप अलर्ट सेट कर सकते हैं और उनको एडिट कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें।